दोस्तों, क्या आपके भी जोड़ों में दर्द रहता है या फिर जोड़ों से कट कट की आवाज़ आती है या पूरा दिन थका थका सा फील करते हैं और आपके दिमाग पर टेंशन, स्ट्रेस हाई रहता है? दोस्तों, क्या आपके शरीर में कोई भी नस ब्लॉक है या आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है और ये हाई ब्लड प्रेशर की बीमारी आपको परेशान करती है या आप डायबिटीज जैसी बीमारियों से घिरे हुए हैं या आपके शरीर की हड्डियाँ कमज़ोर हैं, नसें कमज़ोर हैं, नसों में सख्तपन है, आप नसों को लचीला बनाना चाहते हैं, तो दोस्तों आपकी इन सब समस्याओं के लिए आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे नुस्खे के बारे में बताएंगे। दोस्तों इस नुस्खे को आप अपने घर पर बनाकर इसका प्रयोग कर सकते हैं और अपने शरीर की हजारों ऐसी बीमारियों से बच सकते हैं जो आपको भविष्य में हो सकती हैं इन बीमारियों के कारण। यदि इनमें से कोई बीमारी आपको है और उसके कॉम्प्लिकेशन के कारण आपको बीमारियां होती हैं तो आप उनसे बचे रहेंगे और साथ में इन बीमारियों का भी अपने घर पर ही इलाज कर पाएंगे, इन बीमारियों से बच पाएंगे। इन बीमारियों में ये नुस्खा बेहद कारगर तरीके से काम करेगा और आपको बहुत अधिक फायदा पहुंचाएगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस नुस्खे की बात कर रहे हैं उस नुस्खे में हम प्रयोग करेंगे मेथी का। दोस्तों मेथी दाना होता बहुत छोटा है लेकिन इसके दानों में बहुत अधिक गुण होते हैं। दोस्तों ना सिर्फ मेथी के दानों में गुण होते हैं बल्कि मेथी के पत्ते तो और भी अधिक लाजवाब हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको मेथी के पत्तों के एक नुस्खे के बारे में ही बताएंगे जो आपके शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। मेथी के पत्तों में niacin, potassium, protein, fibre, vitamin C और आयरन भरपूर मात्रा में होता है जो आपके शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाता है। यदि आपको दिल से संबंधित कोई बीमारी है या आप अपने दिल को स्वस्थ बनाना चाहते हैं तब आपको मेथी के पत्तों का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि मेथी के पत्तों में ऐसा गुण मौजूद होता है जो हार्ट अटैक आने के खतरे को कम करता है। मेथी में पोटासियम भी अधिक पाया जाता है जो सोडियम के प्रभाव को कम करके हमारे दिल को, हमारे दिल की हृदय गति को सही करता है, रक्तचाप को कंट्रोल करता है और हमें इस हार्ट अटैक जैसी बीमारियों से बचा कर रखता है। यदि आपके बाल कमज़ोर हैं और बाल लगातार टूटते हैं या बाल दोमुही हैं या बालों से जुड़ी कोई अन्य समस्या है तब भी दोस्तों आपको इन मेथी के पत्तों का प्रयोग करना चाहिए। हम आपको बताएंगे कैसे। हम मेथी के पत्तों का आपको काढ़ा बताएंगे आपने उस पानी का प्रयोग अपने बालों को धोने के लिए करना है। इससे आपकी रूसी की समस्या दूर होगी, जो दो मुँहे बाल होते हैं उनकी समस्या दूर होगी और बालों का झड़ना भी बहुत अधिक कम हो जाता है। दोस्तों, यदि आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल लगातार बढ़ रहा है तब भी आपको मेथी के पत्तों का प्रयोग करना चाहिए। यदि आप अपने भोजन में मेथी का प्रयोग करेंगे, मेथी का साग खाएंगे, मेथी का पानी पिएंगे, इस काढ़े का प्रयोग करेंगे तो आपको इन समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा, क्योंकि इससे आपका एचडीएल कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा, एलडीएल कम होगा, यानी आपकी ये कोलेस्ट्रॉल की समस्या दूर होगी। यदि आपको डायबिटीज़ है तब भी मेथी के पत्ते आपके लिए बहुत अधिक कारगर हैं, क्योंकि मेथी के पत्तों में डायबिटीज़ को कंट्रोल करने का गुण होता है। मेथी डायबिटीज़ के मरीजों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। दोस्तों, मेथी में घुलनशील फाइबर होता है जो रक्त में शुगर के सोखने की प्रक्रिया को कम करने में मदद करता है, जिससे कि हमारा शुगर लेवल हमेशा नॉर्मल बना रहता है। यदि आप वजन को कम करना चाहते हैं तब भी आपको मेथी का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि यदि आप मेथी का प्रयोग करेंगे तो इससे आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट होगा और आपका पेट भी लगातार देर तक भर रहेगा, जिससे आप अधिक खाने से बचाएंगे और आपका वजन धीरे-धीरे कम हो जाएगा। यदि आपकी हड्डियां कमज़ोर हैं और आप हड्डियों में इस कमजोरी का इलाज करना चाहते हैं, दर्द से छुटकारा पाना चाहते हैं, तब भी आप मेथी के पत्तों का प्रयोग कीजिए, क्योंकि इससे आपकी यह समस्या दूर हो जाएगी। यदि आपको एसिडिटी रहती है या आपको खाया पिया नहीं पचता, तब भी आप मेथी के पत्तों का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि मेथी के पत्तों को खाने से आपको गैस नहीं बनती, जिससे कि आपका पेट फूला फूला नहीं रहेगा। इससे आपको एसिडिटी से राहत मिल जाएगी। दोस्तों, जिन लोगों को कफ की समस्या रहती है तो वो मेथी का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि मेथी की प्रकृति गर्म होती है, तो आप इसके पानी को पीकर इस कफ की समस्या को दूर कर सकते हैं, अपने पित्त लेवल को बैलेंस कर सकते हैं। तो देखा दोस्तों, मेथी का कितना सारा फायदा है। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने मेथी का प्रयोग करना कैसे है, जिससे कि आपको ये सब फायदे मिल सकें। दोस्तों, आपने क्या करना है, एक मुट्ठी methi ke patte लेने हैं और आप इस एक मुट्ठी पत्तों को लेकर आपने अच्छी तरह से धोकर साफ कर लेना है। अब आपने एक गिलास पानी लेना है और उसको आग पर उबलने के लिए रखना है, और जब यह पानी उबलने लगे तब आपने इसमें ये एक मुट्ठी मेथी के पत्ते डाल देने हैं और आपने इस पानी को तब तक उबालते रहना है जब तक कि आपने जैसे एक गिलास पानी लिया था और वो उबल उबल कर एक कप न रह जाए। और जब यह पानी दोस्तों एक कप रह जाए तो ये आपका काढ़ा रेडी है। यदि आप अपने बालों को धोने के लिए इस काढ़े का प्रयोग करेंगे तब भी आपको फ़ायदा मिलेगा, यदि आप इसको पिएंगे तब भी आपको फ़ायदा मिलेगा। ये आपके पाचन को मजबूत करेगा और आपको शरीर की बहुत सारी बीमारियों से बचाएगा।
आपके शरीर के खून को साफ करेगा। आपके चेहरे पर जो ये एंटी एजिंग की समस्या होती है ना, जिससे कि फुंसियाँ आपके चेहरे पर हो जाती हैं, आप उम्र बढ़ने का प्रभाव आपके चेहरे पर दिखता है, आप उससे बचे रहेंगे। घुटनों के दर्द की समस्या से बचे रहेंगे। दोस्तों, आपको नसों का कोई भी रोग है, नसों की कमजोरी है, आपकी नसें सख्त हो गई हैं, उनको लचीला बनाना है, तब आपको इस पानी का सेवन करना चाहिए। दोस्तों, इस पानी का सेवन करने से आपको बहुत जल्दी चमत्कारी नतीजे दिखाई देते हैं और आप लंबा और स्वस्थ जीवन जीते हैं। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपको हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।